जहे स्वामिनारण, नमस्कार विद्यार्थिम्मित्रों, चालो, आजे आपने आर्टीकल विशे अभ्यास करीशूं आर्टीकल ना मुख्यत्वे बे प्रकार छे, जेमा डेफिनेट अने इन्डेफिनेट आर्टीकल नो समावे स्थाई छे डेफिनेट ने निश्चित तथा इन्डेफिनेट ने अनिश्चित आर्टीकल कहवामा आवे छे जेमा निश्चित मा आर्टीकल ध अने इन्डेफिनेट मा आर्टीकल ए अने एननो समावे स्थाई छे मेत्रो निश्चित एटले के कोई व्यक्ती वस्तू पदार्थ विशे लखनार बोलनार सांबलनार जानतो होई तेव अने अनिश्चित एटले अचोकस बाबत हवे आ आर्टिकल विशे आपने विगते समझवानों प्रयत्न करिये चाल सर्व प्रथम आपने आर्टिकल ए तथा एन केवी रिते वापरी सकिये ते समझिये फक्त एक वचन माज हुआ पराए इटले के ए तथा एन आर्टिकलनों उपियोग आपने मात्रने मात्र एक वचन सब्दना अर्थमा चकरी शकिये छिये फक्त गणी सकाई तेवा नाम साथे आवे इटले के नाम इटले आपनने खबर चछे के व्यक्ती वस्तू स्थल वगेरे आ दुनिया मा जहे कोई नानामा नाना रजकन थीमांडी महा काई मोटा पर्वत चे ए दर्यकने नाम चे तेने आपने अंग्रेजी माँ संगन्या कईये छे तो आवा नाम जहने आपने गणी सकिये एक बे तरण तेवा नाम साथे आर्टीकल ए अथवा एन आवे छे अनिश्चित बाबतो दर्शाववा मोटा समूह के जाती वाचक नाम माथी अलगतारववा माटे अनिश्चित बाबतो आपने आगण वात करी गया के जे बाबत चोकस न थी बनवानी छे बन से के नहीं बने ये विशे चोकस न थी एव कोई व्यक्ती के जेने बोलनार सांबलनार जानतू न थी लखनार जानतू न थी तो ते अनिश्चित बाबत माँ आव से मोटो समूह के जाती वाचक नाम दाखला तरीके काउज एमा थी कोई एक काउने अलग तार्वी लेवामा आवे तो काउनो समूह जाती थै तो एमा थी एक अलग तार्वेलू नाम छे तो तेनी आगड आपने ए अथवा एन लगावी शकीए हवे आपने आ आर्टिकल विशे विगते अभ्यास करिए इनडेफिनेट आर्टिकल ए एनो उप्युक क्या थाए जो सब्दना उच्चारणनी सरुआत गुजराती व्यंजन थी थती होई तो खाली जगिया मा आर्टिकल ए आवे एटले के गुजराती व्यंजन कया थे मित्रों तकख गथी मांडी गण सुधी ना दरेक अक्षर ने गुजराती व्यंजन मा समावेश करवा मा आवे छे जे आप सर्वे सारी रिते समझो छो हवे जो कोई अंगरेजी सब्द मा त्यानू उच्चारण करती वकते ए सब्दनी सरुआत गुजराती व्यंजन थी थती होई एटले के आपने वाच्चताई वकते ए सब्दनी सरुआत कथी मांडी ने ग्ण वच्चे ना अक्षर मा आवती होई तो त्यां कई ओ आर्टिकल आवे आर्टिकल ए हवे आपने उदाहरण द्वारा आने समझिये तो प्रथम छे अ बैग हवे बैग मां एन उच्चारण मित्रो सानाती सरू थाए छे तो के ब थी तो ब ए सुँछे गुजराती व्यंजन माटे आपने आर्टिकल ए वापरी शकीए ए विजरीते अ पैंसिल अ बोई त्यार बाद अ यूनिट यहां आपने जोई सकीए के यू छे ए अंग्रेजी मा स्वर छे कारण के अंग्रेजी ना स्वरो कया छे जहे आप जानो छो के अंग्रेजी भाषा मा पांच स्वरो छे ए ए आई ओ यू परंतु अंग्रेजी ना स्वर ने आपने ध्यानमान लेता गुजराती व्यंजन अने स्वर ने ध्यानमा लेशु अने सब्दनू उच्चारणनी सरुआत जोईशु तो सब्दना उच्चारणनी सरुआत यथी थाय छे माटे गुजराती व्यंजन होवा थी आर्टीकल ए नो उपियोग करवो पड़े त्यार बाद अ युनिवर्सिटी तो युनिवर्सिटी पन युथी शरु थाय छे माटे ते पन गुजराती व्यंजन छे माटे आर्टीकल ए नो उपियोग करीशु हवे आपने आर्टीकल एन विशे समज मेलविए जो सब्दना उच्चारणनी सरुआत गुजराती स्वर थी थाई त्यारे आर्टीकल एन वपराई छे उदाहरण जोईए एन एपल हवे आपनने बधाने ख्यालज छे के गुजराती स्वर कया छे तो के अ आ इथी मांडी अह सुधिना तेर गुजराती स्वर छे तो कोईपन सब्दनी सरुआत एटले के अंग्रेजी सब्दनू उच्चारणनी सरुआत अ आ इथी मांडी अह सुधिमा आवती होई तो आर्टीकल एन नो उप्योग करी शकिये प्रथम उदाहरन जो एन एपल एपलनी सरुआत शाना थी थाई छे मित्रो ए थी तो ए छे ए गुजराती स्वर छे मांटे आपने आर्टीकल एन नो उप्योग करी शुँँ त्यार बाद एन एलिफंट तो एन एलिफंट मां पन तमे जोई सको के नो उच्चारण पन गुजराती स्वर थी छे त्यार बाद एन अवर अवर मां तमे जोई सो तो तेनी सरुआत छे ए एच थी थाई छे परन्तु तेनू उच्चारण छे ए अवर अवर छे मांटे एच छे ए साइलिफंट एटले के बोलातो न थी ते थी आर्टीकल ए एन आवसे अंग्रे जी मां आवा घणा बदा साइलन्ट वर्ड है छे एन ओंस्ट ओंस्ट मां पन तेनी सरुआत साना थी थाई छे तो के एच थी परन्तु तेनो उच्चारण साना थी सरू थाई छे तो के honest O थी, तो O छे ए गुजराती स्वर छे, ते थी तेमा पन आर्टीकल N नो उप्योग करी सक्ये हवे आपने आर्टीकल A अने N नो उप्योग जोए तो प्रथमवार उप्योग माटे, दाखला तरीके This is a pen कोई पन व्यक्ति वस्तूपदार पहली जवार वाक्ये मा उप्योग थाई, त्यारे आपने A अने N नो उप्योग करी सक्ये त्यार बाद, एकना अर्थमा दाखला तरीके She has been appointed for a year अईया तमें जोए सको, for a year, a year एटले एक वर्स, एक वर्स माटे तेने अपोइंट करवा मा आवी एटले के एक वर्स माटे तेने नोकरी करवानी पर्मिशन आपामा आवी छे, तो एक एव दर्शाव वो होई, त्यारे आपने A अने N नो उप्योग करी शक्ये अनिश्चित व्यक्ति वस्तु दर्शाववा A stranger came here, stranger एटले अजानी व्यक्ति, came here, अहिया आवी तो कोई पन अजानी व्यक्ति छे, जैने आपने जानता न थी कौन छे, क्या थी आवे छे, तो एए अनिश्चित छे, माटे, त्यां आपने A अने N नो उप्योग करिये श्ये भावताल अथवातो दर्शाववा एपल्स आर 90 रुपीज अर डर्जन, एपल्स सफरजन छे, ए 90 रुपीज नेव रुपीया ना डर्जन छे, तो डर्जन अने 90 रुपीज आ बनने भावताल अथवातो दर्दर्शावे छे, त्यां पन आर्टीकल ए अने N नो उप्योग थाए छे केटलाक टूका रुप दर्शाववा, हवे टूका रुप नो सिम्पल फोर्मिला ए छे, के आपने मात्र ने मात्र टूका रुप नो प्रथम अक्षर ने ज द्यानमा लैशू, अने ते अक्षर ने आपने उच्चार करीशू अब BCA, तो BCA प्रमाने आर्टीकल ए लाख से ज्यारे, अन N NCC, NCC मां उच्चारन N थी, इटले के A, तो A स्वर छे, माते आर्टीकल A N, N नो उप्योग थाए छे, जैस्वामी नारें झाले के आरें